हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में daily current affairs 2023 की चौदहवीं क्लास इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने वाले हैं, जिसमें दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। फ्रेंड्स, हम इसमें current affairs के अलावा static gk के क्वेश्चन भी पढ़ेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आपका रिवीजन भी होता रहेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और फ्रेंड्स, हमारे telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उसे भी जरूर ज्वाइन करिएगा, जिससे आपको इस वीडियो का पीडीएफ मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी इस वीडियो का पहला प्रश्न है, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह निसार का विकास किस अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा किया गया? सही आंसर है ऑप्शन डी, नासा और इसरो। नासा यह दोस्तों अमेरिका की सबसे बड़ी अंतरिक्ष एजेंसी है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। और फ्रेंड्स, इसरो यह भारत की सबसे बड़ी अंतरिक्ष एजेंसी है, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। और इसरो के जो पहले अध्यक्ष थे तो वह विक्रम साराभाई थे। ठीक है, तो विक्रम साराभाई जिन्हें भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक बोला जाता है, तो यह इसरो के पहले अध्यक्ष थे। वर्तमान की बात करें कि इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो एस सोमनाथ हैं। ठीक है, और इसका मुख्यालय दोस्तों बेंगलुरु में स्थित है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है ऑप्शन डी, नासा और इसरो के द्वारा निसार उपग्रह का विकास किया गया। सेकंड क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स कि हाल ही में भारत द्वारा भूकंप प्रभावित तुर्की एवं सीरिया की मदद के लिए कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए, ऑपरेशन दोस्त। ऑपरेशन दोस्त यह भारत के द्वारा भूकंप प्रभावित तुर्की एवं सीरिया की मदद के लिए अभियान प्रारंभ किया गया है। इस ऑपरेशन के तहत दोस्तों तुर्की और सीरिया में अस्थायी अस्पताल बनाए गए हैं और साथ ही दोस्तों 50 डॉक्टर कर्मी भी भेजे गए हैं। और दोस्तों एक विमान भी भेजा है जिसका नाम है सी सेवनटीन विमान, जिससे राहत बचाव कार्य शुरू किया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि ऑपरेशन गंगा, तो ऑपरेशन गंगा यह दोस्तों जब यूक्रेन और रूस युद्ध शुरू हुआ था तो तब वहां से मेडिकल छात्रों को लाने के लिए भारत ने ऑपरेशन गंगा शुरू किया था। ठीक है, और यह उत्तराखंड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। बात करें कि ऑपरेशन देवी शक्ति, तो ऑपरेशन देवी शक्ति यह दोस्तों जब अफगानिस्तान में आतंकवादी युद्ध हुआ था तो उस समय भारत ने भारतीयों को लाने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति शुरू किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्तरां कहाँ प्रारंभ किया गया? सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर में दोस्तों ग्लास इग्लू रेस्तरां प्रारंभ किया गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर। अगर आपसे पूछा जाए कि पहला इग्लू कैफे कहाँ खोला गया, तो वह दोस्तों गुलमर्ग में खोला गया था। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और इसी के साथ ही दोस्तों जिला सुशासन सूचकांक जारी करने वाला भारत का पहला राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो वह भी दोस्तों जम्मू कश्मीर है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। सीधा पूछा जाएगा कि भारत का पहला राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश जिसने जिला सुशासन सूचकांक जारी किया है, तो वह दोस्तों जम्मू कश्मीर है। और यहाँ पर ही ग्लास इग्लू रेस्तरां भी खोला गया है और यहाँ पर ही दोस्तों पहला इग्लू कैफे भी खोला गया था। चौथा प्रश्न है कि डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ कहाँ किया गया? सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए दिल्ली में। तो दिल्ली में दोस्तों डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किया गया और इसका जो शुभारंभ किया है दोस्तों तो वह अश्विनी वैष्णव के द्वारा किया गया है, जो कि वर्तमान में केंद्रीय रेल मंत्री और इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं, ठीक है। पांचवा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में प्रकाशित विक्ट्री सिटी उपन्यास का लेखक कौन है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी सलमान रुश्दी। सलमान रुश्दी यह दोस्तों विक्ट्री सिटी उपन्यास के लेखक हैं जो हाल ही में प्रकाशित किया गया है। सलमान रुश्दी तो यह दोस्तों एक ब्रिटिश भारतीय उपन्यासकार हैं। इनका एक और फेमस उपन्यास है जिसका नाम है मिडनाइट चिल्ड्रन, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक कौन हैं, तो इसके लेखक हैं सलमान रुश्दी, ठीक है। बात करें ऑप्शन ए की गीतांजलि श्री, तो इन्हें दोस्तों 2022 में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया है, जिन्होंने रेत की समाधि पुस्तक को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है, ठीक है। बात करें कि बद्री नारायण, ठीक है, तो बद्री नारायण तो इन्हें दोस्तों 2022 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिनकी एक रचना थी तुमड़ी के शब्द, ठीक है। तो तुमड़ी के शब्द के लिए दोस्तों बद्री नारायण को साहित्य अकादमी 2022 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। छठा प्रश्न दोस्तों, बताइएगा आंसर कि केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी के द्वारा चौथे आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए हैदराबाद में। हैदराबाद में दोस्तों केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी के द्वारा चौथे आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अब देखिए बात करें कि आसियान, तो आसियान की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सड़सठ में, जिसका मुख्यालय जकार्ता में स्थित है और जकार्ता दोस्तों इंडोनेशिया की पुरानी राजधानी है।
ठीक है, और इसमें वर्तमान में कुल सदस्य हैं ग्यारह और ग्यारहवां सदस्य जो शामिल हुआ है दोस्तों तो वह तिमोर लिस्टे देश शामिल हुआ है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे पूछा जाएगा कि आसियान में ग्यारहवां सदस्य कौन शामिल हुआ है, तो तिमोर लिस्टे यह नया देश शामिल हुआ है आसियान संगठन में। ठीक है, और भारत दोस्तों इस संगठन का सदस्य नहीं है, परंतु आसियान भारत संबंधों की जो शुरुआत हुई थी तो वह दोस्तों उन्नीस सौ बयानवे से शुरू हुई थी और इसकी 2022 में वर्षगांठ मनाई गई है तीसवीं। ठीक है, आपसे पूछा जाएगा कि भारत आसियान संबंधों की तीसवीं वर्षगांठ किस वर्ष मनाई गई, तो यह दोस्तों 2022 में मनाई गई है। जो फ्रेंड्स इसका सम्मेलन हुआ था, ठीक है, तो वह नोम पे कंबोडिया में आयोजित किया गया था। ठीक है, तो ये सभी महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि 15 से 17 फरवरी तक फिजी में विश्व हिंदी सम्मेलन के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया? सही आंसर है ऑप्शन बी बारह। तो बारहवें संस्करण का आयोजन किया गया है विश्व हिंदी सम्मेलन का, जो कि दोस्तों फिजी में आयोजित किया गया। आपसे पूछा जाए कि फिजी की राजधानी क्या है, तो इसकी राजधानी है दोस्तों सूबे। ठीक है, आपसे पूछा जाए कि विश्व हिंदी सम्मेलन पहली बार कब हुआ था, तो यह दोस्तों 1975 में आयोजित किया गया था नागपुर महाराष्ट्र में। ठीक है, और महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है, तो वह है दोस्तों कि विश्व हिंदी सम्मेलन मनाने का प्रमुख कारण क्या है, तो इसका प्रमुख कारण है दोस्तों कि यूएनओ की भाषाओं में हिंदी को स्थान दिलाना। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे एग्जाम में ये सीधा पूछा जा सकता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, बताइएगा दोस्तों, हाल ही में दुनिया की सबसे पहली अत्याधुनिक मानव रहित यातायात प्रबंधन प्रणाली स्काई यूटीएम को कहाँ लॉन्च किया गया? तो इसे भारत में लॉन्च किया गया है। और इसे भारत में दोस्तों नितिन गडकरी, जो वर्तमान में केंद्रीय सड़क मंत्री हैं, उनके द्वारा लॉन्च किया गया। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे एग्जाम में सीधा पूछा जाएगा कि दुनिया की सबसे पहली अत्याधुनिक मानव रहित यातायात प्रबंधन प्रणाली किस देश के द्वारा लॉन्च की गई, तो यह भारत के द्वारा लॉन्च की गई है। ठीक है, इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट कौन सा है जो हाल ही में लॉन्च किया गया, तो यह दोस्तों विक्रम है, जिसे स्काई रूट कंपनी ने लॉन्च किया है। ठीक है, और इस रॉकेट का जो नाम रखा गया विक्रम, तो यह दोस्तों भारत के पहले इसरो के अध्यक्ष विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। अगला प्रश्न है हाल ही में राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया? तो यह दोस्तों तेरह फरवरी को मनाया गया है। तेरह फरवरी को दोस्तों सरोजनी नायडू की जयंती होती है, तो इन्हीं के जन्म दिवस पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। आपसे पूछा जाएगा कि कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो यह दोस्तों सरोजनी नायडू थी, जो 1925 में कानपुर में बनी थी। ठीक है, तो कानपुर में 1925 में कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ था जिसकी अध्यक्षता सरोजनी नायडू के द्वारा की गई थी और इन्हें ही दोस्तों भारतीय कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और फ्रेंड्स तेरह फरवरी को ही विश्व विश्व रेडियो दिवस भी मनाया जाता है। ठीक है, और विश्व रेडियो दिवस जो मनाया गया 2023 में, तो इसकी थीम थी रेडियो एंड पीस। ठीक है, और पहली बार विश्व रेडियो दिवस जो मनाया गया तो वह दोस्तों 2011 में मनाया गया था। तो दो क्वेश्चन महत्वपूर्ण मिले कि 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है सरोजिनी नायडू के जन्म दिवस पर। ठीक है, और 13 फरवरी को ही दोस्तों विश्व रेडियो दिवस भी मनाया जाता है जिसकी थीम है रेडियो एंड पीस और पहली बार मनाया गया 2011 में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में राष्ट्रीय डाक टिकट प्रदर्शनी अमृत पैक्स 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन सी दिल्ली में। तो दिल्ली में दोस्तों राष्ट्रीय डाक टिकट प्रदर्शनी अमृत पैक्स 2023 का उद्घाटन किया गया और इसका उद्घाटन जो किया गया दोस्तों तो वह अश्विनी वैष्णव के द्वारा किया गया था। अश्विनी वैष्णव की बात करें तो यह वर्तमान में केंद्रीय रेल मंत्री हैं। ठीक है, तो ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे आज के। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन था हमारा ये। आज का आपका सवाल रहेगा कि बोकारो स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो बोकारो स्टील प्लांट यह किस राज्य में है आपको कमेंट करके बताना है कि उड़ीसा, झारखंड, बिहार या छत्तीसगढ़। साथ में ही दोस्तों इसकी आपको स्थापना भी बतानी है और किस देश के सहयोग से इसे स्थापित किया गया था ये भी आपको बताना है। बताइएगा कमेंट करके कि आज की यह क्लास आपको कैसी लगी। आई होप आपको पसंद आई होगी और सभी क्वेश्चन दोस्तों सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट थे और जितने भी आपको मैंने फैक्ट्स बताए हैं तो वह सभी फैक्ट्स एग्जाम में सीधे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।